मैं इस्टामुदिन खार और आप देखने हैं प्रहाटिक्स पुरा मामला मेरट के थाना डरौला छेतर में सामने आया है मिली जानकारी के मताबिक यहाँ शनिवार दोपहर में एक महिला खेत में काम कर रहीदी, आरोप है कि महिला को अकेला देखकर वहां से गुजर रहा एक युवक महिला के पास आया और उससे अश्लिल हरकत करना शुरू कर दिया आरोप है कि इस दोरान युवक ने महिला के साथ रेप करने की खोशिस की और उसे जबरंकिस करने की खोशिस करने लगा इस दोरान महिला ने साहस दिखाते हुए युवक का होट ही अपने दातों से काट कर अलग कर दिया यानि खुद के बचाओ के लिए युवक का होट अलग हो गया और ये युवक बुरी तरह से घायल हो गया युवक दर्ज से तड़प कर चिलाने लगा जिससे मौके पर भीड इकठा हो गई होट के टुकडे को पैकेट में रखकर पुलिस अपने साथ ले गई और सुचना मिलने पर मौके पर पुलिस भी पहुँच गई आरूपी युवक को विरासत में ले लिया गया है मिली जानकारी के मुताबिक युवक के होट का टुकड़ा वहीं पर पड़ा हुआ था पुलिस ने आरूपी के होट के टुकड़े को उठा कर पैकेट में रखा और पैकेट को सील कर दिया गया पुलिस ने आरूपी को इलाज के लिए CSC अस्पताल भेज दिया है जहां उसका इलाज किया जा रहा है पुलिस की तरफ से जो जानकारी दी गई है उसके मुताबिक पुश्टाश में युवक ने अपना नाम मोहित सैनी बताया है और पिए समहिला ने आरूपी युवक के खिलाफ ठाने में तहरीर भी दी है जिस पर पुलिस ने मुकदमा दर्ज कर लिया है और आरूपी को इलाज भी किया जा रहा है और उसे पुलिस तुवता है कि उसे गिरफतार कर लिया गया